किसी भी गाड़ी को चलाने के लिए चक्का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। अगर किसी गाड़ी का चक्का खराब हो तो गाड़ी चलेगी नहीं और गाड़ी का एक्सीडेंट भी हो सकता है। ठीक इसी प्रकार रेल को भी सही तरह से चलाने के लिए उसके चक्के का सही होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आज के इस वीडियो में हम चक्के के बारे में बात करेंगे। मैं आज आपको बताऊंगा चक्कों के बारे में, कुछ इसकी दोष जो होते हैं, जो चक्के के जो डिफेक्ट्स होते हैं उनके बारे में बात करेंगे। इसके अलावा नया साइज, कंडमिंग साइज क्या होता है, उन सारी चीज़ों को आज के इस वीडियो में हम जानेंगे। मैं हूँ फैयाज और आप देख रहे हैं Sabkuch sikho. चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए ये है कुछ व्हील का डायग्राम। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जो बीच में लिखा हुआ axle, ये axle है और इसके बहुत सारे पार्ट्स होते हैं। चक्का कई पार्ट में बना होता है। यहाँ पे axle अलग होता है और इसके दोनों डिस्क अलग होते हैं। हालांकि दोनों डिस्क ठोस होते हैं और इसका axle भी ठोस होता है। अब axle में देखेंगे तो यहाँ पे सबसे पहले तो आप axle दिख रहा है आपको, ये axle है लंबा सा जो बीच में आपको दिख रहा है। इसके अलावा जो ये ट्रेड है, यानी जो चक्के में जो हमें जो गोलाई दिखती है वो ट्रेड कहलाता है, और जो उठा हुआ पार्ट दिखता है आपको वो flange कहलाता है। बाकी आपको इनर हब दिखेगा और यहाँ पे जर्नल दिखेगा। जर्नल के ऊपर ही यहाँ पे बैरिंग फिट होता है किसी भी चक्के में। तो ये हमारा चक्के का एक मोटा मोटी फिगर है जो आप देख के समझ जाएंगे कि हमारा चक्का का कौन सा पार्ट है और किसको क्या क्या बोला जाता है। अगले स्लाइड में चलते हैं। तो देखिए अभी आपके सामने जो स्लाइड है यहाँ पे व्हील्स के बारे में है और यहाँ पे आपको दो तीन चीजें मैं आपको बताना चाहूंगा। देखिए यहाँ पे सेम axle 0.5 mm लिखा है। इसका मतलब ये हुआ कि एक axle के ऊपर दो डिस्क होते हैं और उन दोनों डिस्क के साइज के बीच में 0.5 mm से ज्यादा का अंतर नहीं होना चाहिए। इसके अलावा आपको दिखेगा सेम बोगी जिसमें 5 mm का आपको डाटा दिख रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि एक बोगी में जब हम दो चक्के लगाते हैं तो उन दोनों चक्के के डायमीटर के बीच में 5 mm से ज्यादा का फर्क नहीं होना चाहिए। और इसी तरह सेम कोच 13 mm जो दिख रहा है आपको, इसका मतलब ये हुआ कि एक कोच के अंदर जब हम दोनों ट्रॉली में दो दो चक्के लगाते हैं तो उनके बीच में 13 mm से ज्यादा का अंतर नहीं होना चाहिए। यानी कि अगर आप एक कोच में चार चक्के लेते हैं तो उसमें जो सबसे छोटा चक्का है उसके और उस कोच के सबसे बड़े चक्के के बीच में 13 mm से ज्यादा का अंतर नहीं होना चाहिए। ये काफी इंपॉर्टेंट है। अगर आप C&W स्टाफ हैं तो ये आपको बिल्कुल याद रखना होगा, बिल्कुल ध्यान रखना होगा। इसके अलावा यहाँ पे व्हील डायमीटर की बात की जाए तो ICF का नया व्हील डायमीटर 915 mm होता है, जबकि फिएट यानी LHB ट्रॉली का भी 915 mm होता है और कैसनब यानी गुड्स की बात की जाए तो वहाँ 1000 mm होता है। इसके अलावा अगर हम इसकी कंडमिंग साइज की बात करें, कितने में चक्के खराब माने जाते हैं, तो 825 mm ICF का है और फिएट जो कि LHB बोगी भी कहलाता है उसका 855 है। हालांकि आपको बहुत जगह यहाँ पे बहुत सारे मैनुअल में अभी आपको ये 845 भी दिखेगा, लेकिन ये 845 पहले था, अभी इसे 855 कर दिया गया है। और अगर कैसनब की बात की जाए तो वहाँ कंडमिंग साइज 906 mm है। तो ये हमारे नए व्हील के डायमीटर और कंडमिंग साइज है, आप इसको ध्यान से देख लीजिए, इसको याद कर लीजिए, काफी इंपॉर्टेंट है। चलिए अगले फ्रेम में चलते हैं। Wheel Gauge बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। Wheel Gauge कहते किसको है? देखिए ये हमारा व्हील है, एक axle है, दो डिस्क है। तो देखिए एक axle पे लगे दोनों डिस्क के बीच की दूरी को Wheel Gauge कहा जाता है। आप ध्यान रखिएगा इस चीज को, एक axle पे लगे दोनों डिस्क के बीच की दूरी को Wheel Gauge कहते हैं। और ये होता कितना है तो देखिए Wheel Gauge 1600 प्लस दो माइनस वन एम एम होता है, यानी कि पंद्रह सौ निन्यानवे एम एम से सोलह सौ दो एम एम तक हो सकता है, इससे ना कम ना इससे ज्यादा, यानी पंद्रह सौ निन्यानवे से कम नहीं हो सकता है और सोलह सौ दो एम एम से ज्यादा नहीं हो सकता है। अगर ऐसा हुआ तो उस व्हील को हम सर्विस में यूज नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा नीचे जो आपको गेज दिख रहा है ये Wheel Gauge नापने का गेज है, इसको गेज Wheel Gauge कहते हैं और इसी से किसी भी चक्के का Wheel Gauge नापा जाता है। और इसका सही तरीका यह है कि आप गेज पूरे चक्के में तीन जगह आप यूज करेंगे, पहले सबसे टॉप में, उसके बाद दो पॉइंट पे और आप चेक करेंगे और तीनों की रीडिंग सेम आनी चाहिए, यानी पंद्रह सौ निन्यानवे से सोलह सौ दो के बीच आनी चाहिए। अगर ये रीडिंग आती है तो आपका चक्का ठीक है, आप उसको अपने Train में यूज कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट, Wheel Base. अभी हमने देखा था Wheel Gauge, अब हम देखते हैं Wheel Base. Wheel Base किसे कहते हैं? देखिए, एक कोच के एक बॉगी या ट्रॉली में लगे हुए दो चक्कों के axle के बीच की दूरी को Wheel Base कहते हैं। Wheel Gauge हम किसे कहते थे? एक axle पे लगे दो डिस्क के बीच की दूरी को Wheel Gauge कहते थे। और Wheel Base किसको कहते हैं? एक कोच के एक बॉगी में, यानी कि बॉगी में जो दो चक्के लगे रहते हैं उनके axle के बीच की दूरी को Wheel Base कहते हैं। अभी आप नीचे फोटो में देख के समझ सकते हैं। यहाँ पे आपको दो चक्के दिखेंगे और इनके बीच की जो दूरी है उसे Wheel Base कहते हैं। अब देखिए हर आ, तर, हर तरह के कोच का, यानी हर तरह के कोच का मतलब जैसे icf हो गया, lhb हो गया या फिर गुड्स हो गया, इनके Wheel Base अलग अलग होते हैं। तो icf का Wheel Base कितना होता है? तो icf का Wheel Base यहाँ पे दो हज़ार आठ सौ छियानवे एम एम होता है, ना कम ना ज्यादा, इसमें कोई टॉलरेंस नहीं है। इसके अलावा फिएट बोगी का Wheel Base कितना होता है, यानी जो हमारा lhb का ट्रॉली होता है इसका Wheel Base होता है दो हज़ार पाँच सौ साठ एम एम। अब यहाँ पे कैसनॉप बोगी यानी कि जो गुड्स में जो बोगी लगता है उसका Wheel Base देख लेते हैं। इसका Wheel Base होता है दो हज़ार प्लस माइनस फाइव एम एम, यानी ये कम और ज्यादा हो सकता है, दो हज़ार में पाँच और एम एम बढ़ सकता है या फिर दो हज़ार एम एम में पाँच एम एम और कम हो सकता है, तो ये कम ज्यादा हो सकता है, फ्लेक्सिबल है। जबकि icf और कैसनॉप, icf और फिएट बोगी में कम ज्यादा नहीं हो सकता, जो Wheel Base दिया गया है उसी Wheel Base पे मानना होगा। अब देखिए Wheel Defect, चक्के में कुछ खराबियां भी आ जाती है। किसी भी दूसरे यांत्रिक पुर्जे की तरह रेल व्हील भी समय के साथ खराब होते हैं। कुछ ऐसे दोष हैं जो समय के साथ रेल के चक्कों में उत्पन्न हो जाते हैं। ऐसे में उन दोषयुक्त रेल चक्कों को बदलना पड़ता है, वरना ऐसे चक्के रेल हादसों के कारण बन सकते हैं। तो ये बहुत सिंपल सी चीज है, अगर कोई व्हील खराब हो गया, अगर आप उसको चेंज नहीं करते हैं तो उसकी वजह से एक्सीडेंट हो सकता है। तो व्हील कैसे चेक किया जाता है, इनमें कौन कौन सी खराबी आती है, चलिए हम उसको भी देख लेते हैं। यहाँ पे Wheel Defect है, जो Indian Railway में जो Wheel Defect माना गया है छह तरह का है, लेकिन यहाँ सात तरह का हमने एक Thin Tyre भी ले लिया। हालांकि Thin Tyre बहुत जगह अब नहीं होता है क्योंकि अब टायर वाला सिस्टम खत्म हो गया। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले Thin Flange है, Deep Flange है, Sharp Flange है, Root Radious लो है, Hollow Tyre है, फ्लैट प्लेस है और यहाँ पे Thin Tyre है। अब इनमें कौन कौन सी प्रॉब्लम आती है, कैसे पता चलता है, हम आगे उसको देखेंगे, इसलिए वीडियो को ध्यान से देखिएगा। पसंद है तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए हम सबसे पहले Deep Flange के देखते हैं। ये हमारा Deep Flange, और यहाँ पे आप देखेंगे तो जब व्हील Flange की ऊंचाई 28.5 mm से बढ़कर 35 mm या उससे अधिक हो जाए तो उसको Deep Flange कहते हैं। यानी जो हमारा Flange होता है जब नया आता है तो 28.5 mm उसकी ऊंचाई होती है और अगर ये ऊंचाई बढ़ के 35 mm हो जाए तो उसे Deep Flange कहा जाता है। अब यहाँ राइट साइड में देखिए आपको दो फोटो दिखेंगे, एक में आपको राइट का निशान दिखेगा ग्रीन कलर का और एक में आपको रेड का निशान दिखेगा, रेड कलर का क्रॉस का निशान दिखेगा। तो जो क्रॉस का निशान दिखेगा, आप गेज को ध्यान से देखिए, जो ए पॉइंट लिखा हुआ है, गेज का जो ए पॉइंट है जहां पे एरो का निशान है, रेड कलर के एरो का, आप देखेंगे तो जिसमें कट का निशान मैंने लगाया है वहां पे ए है, ए जो लिखा हुआ है वो flange के साथ चिपक गया, कोई गैप नहीं है। जबकि जिस पे ग्रीन कलर का राइट टिक लगा है जिस फोटो के ऊपर, वहां पे अगर आप देखेंगे Wheel Gauge पे जो ए पॉइंट लिखा हुआ है उसके और flange के बीच में गैप है। तो अगर flange के बीच में गैप है तो ये सही है और वो व्हील यूज किया जा सकता है। लेकिन अगर gauge, wheel gauge, wheel defect gauge या टायर डिफेक्ट गेज पूरी तरह से flange के ऊपर बैठ जाता है तो इसका मतलब ये हुआ कि ये Deep Flange हो गया है और उस चक्के का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है। तो चलिए नेक्स्ट डिफेक्ट देख लेते हैं और ये Thin Flange. नाम से ही पता चलता है कि flange जब थिन हो जाए, पतला हो जाए, तो ये Thin Flange दोष कहलाता है। जब Wheel Flange की मोटाई जो कि नए में 28.5 mm होती है घिसकर 16 mm या उससे कम हो जाए तो उसे Thin Flange कहते हैं। Thin Flange होने के कारण ट्रेन पॉइंट और क्रॉसिंग पर टू रूट हो सकती है। टू रूट के मतलब आधी ट्रेन दूसरी तरफ जाएगी, आधी ट्रेन दूसरी तरफ जाएगी, टू रूट हो सकती है। तो Thin Flange बहुत ही खतरनाक चीज है। और यहाँ पे जो सोलह mm लिखा है घिस के अट्ठाईस पॉइंट फाइव एम होता है और घिस के सोलह mm या उससे कम हो जाए तो Thin Flange कहलाता है। लेकिन एक चीज यहाँ पे और है, जो हाई स्पीड गाड़ियां हैं जो एक सौ दस किलोमीटर के स्पीड, एक सौ दस किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलती है, यानी जो भी हाई स्पीड सुपरफास्ट ट्रेनें हैं उसमें इसे बाईस एम एम रखा गया है। यानी हाई स्पीड ट्रेनों में बाईस एम एम से कम मोटाई वाले Wheel Flange का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। अगर किसी भी व्हील के flange की मोटाई बाईस एम एम से कम है तो उसे किसी भी सुपरफास्ट ट्रेनों में यूज नहीं किया जाता है। इस चीज का आप ध्यान रखें। अगला देखते हैं, यह है Thin Flange. अगला देखते हैं और यहाँ पे Sharp Flange. जब किसी चक्के के flange के ऊपर की गोलाई चौदह एम एम से घिसकर पांच एम एम हो जाती है तो उसको Sharp Flange कहते हैं। Sharp Flange के कारण रेल जॉइंट पर लगे फिश प्लेट बोल्ट्स के टूटने की संभावना बढ़ जाती है और अगर रेल जॉइंट पर लगे फिश प्लेट के बोल्ट टूटते हैं तो इससे दुर्घटना होने की संभावना काफी अधिक होगी। अगला देखते हैं Root Radious लो, इसे शार्प रूट या फिर वार्म रूट भी कहा जाता है। Wheel Flange और व्हील ट्रेड के गोलाई का रेडियस नए में सोलह होता है, जब ये घिसकर तेरह या उससे कम हो जाता है तो उस दोष को Root Radious लो या फिर शार्प रूट या वार्म रूट भी कहा जाता है। Root Radious लो होने के कारण चक्का पटरी से उतर सकता है और ट्रेन दुर्घटनाग्रस्त हो सकती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। Root Radious का घिसना बहुत ही खतरनाक माना जाता है, इसलिए अगर कभी भी आपको डाउट हो किसी चक्के के Root Radious का कम होने का तो आप Wheel Defect गेज से चेक कर सकते हैं। अभी आप फोटो में देखेंगे तो आपको दिख जाएगा। देखिए पहला फोटो जिसमें कि ग्रीन कलर का राइट टिक लगा है, वहां पे टायर डिफेक्ट गेज का ए पॉइंट देखिए बिल्कुल बैठा नहीं है, उसके नीचे ऊपर काफी दोनों साइड में जगह है। लेकिन अगर आप दूसरे तस्वीर को देखेंगे जहां पे कट का निशान लगा हुआ है, वहां पे टायर डिफेक्ट गेज का जो ए पॉइंट है वो बिल्कुल Root Radious पे बैठ गया है, रूट के ऊपर बैठ गया है, तो ये डिफेक्टेड है, उसको यूज नहीं किया जा सकता है। आप फोटो को ध्यान से देखिए, वीडियो को पॉज कर लीजिए और आराम से इसको देखिए तो आपके समझ में आ जाएगा कि ये चीजें कैसे होती हैं। अगला देखते हैं Hollow tyre. व्हील के पूरे गोलाई पे पांच एम एम या उससे अधिक गहरा गड्ढा बन जाता है तो उसे Hollow tyre कहते हैं। ऐसे चक्कों को फौरन बदल देना चाहिए। यहाँ आप फोटो में देख सकते हैं, जब यहाँ पे टायर डिफेक्ट गेज व्हील के ऊपर रखा गया है तो आप पहला फोटो देखिए, वहां पे आपको काफी गैप दिखेंगे। जो ए पॉइंट है उसके और व्हील के बीच में आपको गैप दिखेगा, लेकिन जिस फोटो के ऊपर अभी आपको कट का निशान दिख रहा है रेड कलर का, वहां देखिए टायर डिफेक्ट गेज में जो ए पॉइंट है वो व्हील के साथ चिपक गया है। तो चिपक गया है कि मतलब ये टायर Hollow tyre हो गया है और इसका इस्तेमाल हम नहीं कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं Flat Place On Tyre. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, आप इन सब चीजों को बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इनको ध्यान में रखिए बिल्कुल। अगर आप डिपार्टमेंटल एग्जाम देना चाहते हैं तो वहां पे ये सारी चीजें आती हैं, और अगर आप एग्जाम नहीं भी देना चाहते तो ये आपके रोज के काम का बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है। अगर आप C&W स्टाफ है, आप मैकेनिकल स्टाफ है, तो ये तो आपके रोजमर्रा के काम में आने वाली चीज है ये सारी जानकारी, इसलिए इसको आप ध्यान से पढ़िए, याद कर लीजिए। चक्के के गोलाई में किसी एक हिस्से पर चपटा गड्ढा बन जाता है तो उसको फ्लैट पैसेज या फ्लैट पैसेज कहा जाता है। पैसेंजर ट्रेन में ये 50 एम एम और मालगाड़ी में 60 एम एम या उससे अधिक लंबे चपटे गड्ढे को फ्लैट पैसेज माना जाता है। यानी कि अगर कोई पैसेंजर ट्रेन है उसके टायर के ऊपर, ट्रेड के ऊपर, चक्के के ऊपर 50 एम एम से ज्यादा बड़ा अगर कोई एक फ्लैट जगह बन जाए, यानी वो चपटा हो जाए चक्का, तो वो चक्का डिफेक्टेड माना जाता है और ये मालगाड़ी में 60 एम एम है। अगर इसको कैसे चेक किया जाता है, अगर आप देखेंगे फोटो के अंदर तो आपको पता चल जाएगा कि इस गेज को कौन से हिस्से को लगाना। देखिए अभी जो पहला फोटो है जिस पर राइट टिक लगाया हुआ है, यहाँ पे टायर डिफेक्ट गेज में जो ए ए लिखा हुआ है वो व्हील के साथ चिपका नहीं है, दोनों ए पॉइंट व्हील के साथ चिपके नहीं है, व्हील और उनके बीच में गैप है। जबकि आप दूसरे वाले फोटो को देखेंगे जिसपे रेड कलर का क्रॉस का निशान है, वहां आप देखिए टायर डिफेक्ट गेज के जो दोनों ए पॉइंट है वो व्हील ट्रेड के साथ चिपक गए, यानी कि वहां पे फ्लैट पैसेज बन गया है और वो चिपक गए हैं, तो वो चक्का यूज में नहीं आएगा। अगला देखते हैं, तो अगला ये Thin tyre. देखिए ये Thin tyre अब लगभग शायद नहीं होता है क्योंकि अब टायर अलग से चढ़ाया नहीं जाता है, जो भी हमारा व्हील है वो सॉलिड व्हील होता है। पहले क्या होता था कि पहले व्हील के ऊपर टायर लगाया जाता था अलग से, तो वो Thin tyre तब आता था, लेकिन अभी Thin tyre का कोई रोल नहीं है, अब तो सॉलिड व्हील है और अगर व्हील का कंडमिंग साइज हो गया तो आपको निकाल देना है, तो Thin tyre देखने की जरूरत नहीं है। लेकिन फिर भी ये Thin tyre आता है जब किसी चक्के के टायर की मोटाई एक निर्धारित सीमा से कम हो जाती है तो ऐसे चक्के को Thin tyre कहा जाता है। जिन चक्कों में इस तरह के दोष पाए जाते हैं उन्हें निकाल दिया जाता है, उनकी जगह अच्छे व्हील को लगा दिया जाता है। हालांकि Thin tyre की प्रॉब्लम अब नहीं आती है। क्यों नहीं आती है इस चीज़ को आप समझ लीजिए। Thin tyre तब आता था जब टायर के ऊपर यानी कि चक्के के ऊपर एक और परत चढ़ाई जाती थी टायर, जिसे टायर कहते थे, और जो प्रोफाइल भी होता था तो वो घिसता था तो उसको Thin tyre कहा जाता था। लेकिन अभी चक्का सॉलिड होता है, एक पीस में ही होता है, पूरा जो व्हील डिस्क होता है एक पीस में होता है और इसके थिन होने की संभावना नहीं होती क्योंकि थिन से पहले ये कंडम का हो जाता है। जैसे कोई एक चक्का है 915 mm का है, वो नया चक्का है, जब वो घिस के 855 mm हो गया तो वो कंडम हो गया, वहाँ से उसको निकाल दिया जाएगा, सिंपल सी बात है। तो थिन वाली बात नहीं आती है, लेकिन पहले ये Thin tyre होते थे, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी अगर इसमें था तो मैंने इसे ले लिया। आप चाहें तो इसको याद कर सकते हैं, नहीं करेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो ये पूरी जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। और ये जो भी मैंने आज बताया आपको टायर के बारे में, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। अगर आप सी एन डब्ल्यू एम्प्लॉई हैं तो आपको व्हील के बारे में आपको जानना चाहिए, इसके सारे जो डिफेक्ट है वो आपको पता होने चाहिए, तभी आप अपने काम को अच्छे से कर पाएंगे। और एक चीज़ ज़रूरी सूचना, यह सामग्री रेलवे का कोई प्रमाणित ग्रंथ, नियमावली या मैनुअल नहीं है। इसे किसी भी प्रकार से वो किसी भी दशा में कार्यपालन हेतु प्राधिकार न माना जाए। रेल कर्मचारियों के लिए यांत्रिक संबंधी मामलों में संबंधित नियमावली को ही संदर्भ के लिए आधार माना जाए, यानी कि आप अपने मैनुअल बुक को देख के उसी पे यकीन करें और उसी के आधार पे काम करें। ये वीडियो सामग्री केवल प्रशिक्षण के दौरान अतिरिक्त अध्ययन हेतु तैयार की गई है। यहाँ दी गई जानकारी में समय समय पर बदलाव संभव है, अतः इस वीडियो सामग्री को किसी भी रूप में मानक संदर्भ, पुस्तक या जानकारी न माने। तो आज की वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।